आज मेरे पुत्र अंकेश का जन्म दिवस है और बच्चों को बड़ा शौक होता है कि जब उसके जन्म दिवस की तारीख आए तो हम उसके जन्म दिवस को सेलिब्रेट करें। लेकिन कोरोना महामारी के इस दौर में हम कोई जश्न मनाए ये उचित नहीं होता। यह वीडियो बनाने का उद्देश्य कतई ऐसा आप मत समझिएगा कि मैं लोकप्रियता पाने की चाहत रखता हूं या फिर मैं इलेक्शन में खड़ा हो जाऊंगा या फिर आगे चलकर नेता बनने की चाहत रखता हूं। अब बिल्कुल नहीं। इस वीडियो बनाने का मुख्य उद्देश्य कि बहुत सारे हमारे ऐसे शिष्य हैं जो बहुत दिनों से प्रतीक्षा कर रहे हैं कि मैं भी इस कोरोना के महामारी के दौर में अपने ज़रूरतमंदों के काम आ सकूं। तो जब तक ये वीडियो नहीं बनेगा तब तक उनको पता नहीं चलेगा, और पता अगर नहीं चलता है तो उनके मन में कहीं ना कहीं एक बुरी भावना पनपेगी हमारे प्रति। तो हम जैसे आप मानवता की सेवा में लगे, वैसे मैं भी मानवता की सेवा में लगने की पूरी चेष्टा कर रहा हूँ। कई दिनों से मैं यो, ये योजना बना रहा था। मैं देखता हूँ अपने डुमराँव के कई नौजवान साथियों को जो इस विकट परिस्थिति में बहुत ही ज़्यादा दिन रात लगे हुए हैं समाज की सेवा करने के लिए, राशन पहुंचाने के लिए गली गली में हो जाते हैं। डुमराँव के इस बात का हमेशा गर्व रहेगा कि ऐसी परिस्थिति जब पूरा विश्व जूझ रहा था तब डुमराँव ने निराश नहीं किया। सैकड़ों लोगों ने दानदाताओं का काम किया, बहुत ही अधिक दान दिए ताकि लोग आगे चलकर हमारे समाज सेवी संस्थाएं जो है उन्होंने अपने माध्यम से लोगों को इकट्ठा किया या उनके द्वार तक पहुंचे और उनकी सहायता की। इस कड़ी में मैंने ये सोचा कि आज अपने बेटे के इस जन्म दिवस को मैं इसी प्रकार से मनाता हूं। तो आज मैंने चेष्टा की किसी के आवश्यकता में उसकी सहायता करने की, और जीवन हमारा तभी सार्थक बनता है ईश्वर की नज़र में जब हम मानवता के धर्म का पालन करते हैं। और आज ईश्वर की दृष्टि यह हम सभी से कह रही है कि इस मानवता के दौर में जहां पर संक्रमण से हजारों लोगों की मृत्यु हो रही है, उसमें आप ये अवश्य ख्याल रखें कि संक्रमण के साथ साथ होने वाली मृत्यु में भूख के कारण किसी की मृत्यु ना हो। अगर कोई सिर्फ इसलिए मर जाता है आपके गांव और मोहल्ले में कि उसके घर के चूल्हे में आग नहीं जलती है, तो ये महापाप होता है कि हमारे रहते हुए कोई भूख से मरे। इसका हमें अवश्य ध्यान रखना चाहिए। कई लोग इसमें लगे हुए हैं, उसमें एक छोटा सा प्रयास मेरा, मैंने ये प्रयास किया कि 50-60 लोगों को एक सप्ताह तक का उनका भोजन, उनके यहाँ राशन की व्यवस्था कर दो। मैं आप लोगों से भी चाहूँगा कि यदि आप अपने माध्यम से एक व्यक्ति, दो व्यक्ति तक एक दिन या दो दिनों तक, या जो भी आपसे सा, आपका सामर्थ्य आपको अनुमति देता है उसके अनुसार आप उनकी सहायता अवश्य करें। लेकिन जब आप सहायता करने के लिए जब कोई खाद्य सामग्री खरीदने जाए तो आप ये कतई ये मत सोचिए कि मैं बांटने के लिए खरीद रहा हूँ। हमेशा खरीदते समय आप ये सोचिए कि कोई मानव उसका सेवन करेगा, आप इसलिए खरीद रहे हैं। आज जब सुबह मैं भी गोला बाजार पहुंचा तो बांटने, बांटना जो शब्द है, ये जब ही हम दुकानदार के सामने रखते हैं, दुकान के, दुकानदार के मन में एक छवि तैयार हो जाती है कि अधिकतर लोग जो आते हैं बांटने के लिए ये ले जाते हैं। मैंने उस परिपाटी को तोड़ा, मैंने बोला कि बिल्कुल नहीं, मैं वही बांटूंगा जिसका सेवन मैं स्वयं कर सकता हूँ। अगर उसे मैं नहीं खा सकता या मैं नहीं खाना चाहता तो मैं किसी और को खाने के लिए वो कैसे दे सकता हूँ? तब ईश्वर की दृष्टि में वो बुरा बन जाएगा, वो बुरा लगेगा। तो मैंने जो मैं सेवन कर सकता हूँ और जो मेरे सेवन करने योग्य है, मैंने वही सेवन करने योग्य भोजन सामग्री खरीदी बाजार से और अपने मोहल्ले और आसपास के लोगों के बीच में मैंने उसको देना मुनासिब समझा, उचित समझा और इस कोरोना के दौर में अपने ही माध्यम से कोई सहायता कर सकता। मैं सौभाग्यशाली अपने आप को समझता हूं कि मुझे यह अवसर प्राप्त हुआ। और अगर इस वीडियो को देखने से अगर तनिक सा भी आपको आपत्ति है तो मैं आपसे क्षमा प्रार्थी हूँ, लेकिन मेरा उद्देश्य आप में से किसी के हृदय को दुखी करना नहीं और नहीं लोकप्रियता अर्जित करना है। बस जो मेरे चाहने वाले हैं, जो प्रतीक्षा कर रहे थे कि मैं भी इस कोरोना की महामारी के दौर में कुछ करूँगा, बस उन तक पहुँचने की कोशिश है। हम लड़ेंगे इस कोरोना से और जीतेंगे, और ईश्वर ने चाहा तो फिर हमारी मुलाकात वैसे ही होगी जैसे हम सर्वदा मिलते आए हैं। धन्यवाद।